वाट्सप गाईस कैसे हैं आप लोग हम फिर से वापस आच चुके हैं एक नए वीडियो के साथ तो गाईस अगर आपने अभी भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करिए साथ ही बैल आइकन को भी दबाईए ताकि आपका कोई भी वीडि न्यूज इंडिया हैस्टेक बीडि न्यूज इंडिया सर्च करेंगे तो भी आपको ये मिल जाएगा अब मैं आपको पताना चाहता हूँ कि ये Facebook चैनल पर Facebook पे पर मैं आपको कोई भी फिल्म आपको अगर चाहिए हो कोई भी फिल्म आपको डाउन्लोड करनी हो तो मैं आपको direct मैसेज करके दे देता हूँ तो आप हमारे Facebook से जुढ़ जाएए तो गाईज आज मैं आपको पताओंगा वरूंदहबन की अब कमिंग मुविज्क के बारे में आप कौन सी फिल्म उनकी आने वाली है और फिल्म का नाम क्या है और किस तारीक को या नी कब आने वाली है वो फिल्म अगर आप वरुन्ध हुण के फैन है तो इस वीडियो के एक लाइक कर दीजे साथ ही कमेंट करके बताइए कि वरुन्ध हुण की आपको कौन सी फिल्म सबसे अच्छी लगी चलिए गाईस स्टार्ट करते हैं वरुन्ध हुण के बहुत अलग अलग तरे की फिल्में की हैं उन्होंने स्टार्टिंग में की थी स्टूडेंट आप दा इयर फिर मैं तेरा हीरो फिर हमपी शर्मा की दुलनिया और बदलापूर ABCD2 दिलवाले धिशुम और बहुत सी उनकी फिल्में आई थी जो की बॉक्स ऑफिस पर आदे से ज़ादा सारी फिल्में ने बॉक्स ऑफिस फे धमाका किया है कुछ फिल्में छोड़ दे जो की है October लेकिन इसको भी लोगों ने अच्छा पसंद किया था और इस फिल्म को एबरेज करार दिया गया था तो वरुन दबन की अभी तक उनके करियर में एक भी फिल्म फ्लॉप नहीं हुई है अभी रीसेंट सुईधागा आई थी वो भी फिल्म हिट हुई थी उनकी एक भी फिल्म अभी तक सुपर फ्लॉप या फ्लॉप नहीं हुई है और उनकी अभी तक की सबसे करियर की सबसे बड़ी हिट फिल्म है जुडबा टू और उसके बाद आती है बदरी नात की दुलहनिया आपको बता दो उनने दो तीन रोमेंटिक फिल्म भी की है जिन में से एक है बदरी नात की दुलहनिया और हमपी शर्मा की दुलहनिया तो य में आने वाली है फिल्म कलंग जी यहां गाईस इसे फिल्म को डारेक कर रहे हैं अभीशेक बर्मन इस फिल्म में हमें लीड रोल में दिखेंगे वरुन धवन आलया भट संजे दत माधुरी दिक्षित आदित रोय कपूर सुनाक्छी सिना यह एक एपिक ड्रामा फिल्म है ज और वरुन धवन इस फिल्म में लीड रोल आपको मैं बता दूँ कि करन जोहर की यह फिल्म उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है वो 15 साल पहले से इसको बनाना चाहते थे लेकिन वो एक अच्छे डारेक्टर की दलाश में थे इसलिए वो इस फिल्म में टाइम लगा और वो अच इस फिल्म में काम करना चाहते थे और वो करन जोहर के ड्रीम प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं और फिर से साजित नाडियवाल के साथ काम कर रहे हैं तो इस फिल्म से वो बहुत खुश है यह फिल्म आपको बता दूँ कि 19 एपरिल को 2019 में रिलीस होगी इस फिल्म के लिए चार महीने कम से कम बचे हैं और इस फिल्म की शूटिंग लगबग पूरी हो चुकी है थोड़ा बहुत काम बचा हुआ है आलिया भट ने अपनी शूटिंग पूरी कर ली है इस फिल्म का बजट 50 करोड है यह फिल्म आराम से बॉक्स आफिस पे धमाका मचा सकती है क्योंकि बजट थोड़ा कम है लेकिन इस फिल्म की कमाई बहुत अच्छी होगी इस फिल्म को डारेक्ट करेंगे अभी शेक बर्मन और उस फिल्म को प्रेड्यूस करेंगे धर्मा प्रोडक्शन यानि की करन जोहर यह फिल्म 19 एपरिल 2019 में करन के बाद आएगी फिल्म रन भूमी जियां गाइस रन भूमी की बात करते हैं यह 2020 में फिल्म आने वाली है लेकिन इस फिल्म का अनॉंसमेंट पहले से ही कर दिया गया है आफ्टर हमपी शर्मा की दुलनिया बदरी नाथ की दुलनिया सुपर हिड डारेक्टर करन जोहर और सुपर हिड डारेक्टर शशांग क देखेंगे वरुन धबन और इस फिल्म को डारेक करेंगे शशांग केतान वहीं इस फिल्म को प्रेडियूस करेंगे करन जोहर आपको बता दू करन जोहर बहुत ही कम फिल्म डारेक करते हैं ज्यादतर फिल्में जो डारेक की हैं वो शारुख खान के साथ काम करके हुए की हैं ऐसे तो वो ज्यादतर फिल्में प्रेडियूस करते हैं और वो प्रेडियूसर बहुत ही सक्सेस्फुल प्रेडियूसर हैं उनने बाहु बली फिल्म और बाहु बली वन ओव टू दूनों ही प्रेडियूस की थी और अब्र आप्छे कुमार की जो फिल्म रिलीस होई थी जिसका नाम था टू-पॉंट व, उस फिल्म को भी प्रेडियूस किया था तो करन जोहर प्रेडियूसर बहुत ही बड़े बहुत बड़े प्रेडियूसर है और उनकी फिल्मे लगभग बॉक्स आफिस पर हिट होती है अब मैं आपको बता दू कि ये फिल्म अभी तक इस फिल्म का बजट नहीं पता चला है ये फिल्म 2020 में आएगी दीवाली में इस फिल्म के बात आती है रेमो डिसूजा की बिगस डान्स फिल्म रेमो डिसुजा एक डांस फिल्म बना रहा है जो की बहुती बड़ी डांस फिल्म है इसमें वरुंध हमन और काट्रीना कैफ हमें साथ में देखेंगे रेज तुरी के फ्लॉप होने की वज़े से ये फिल्म थोड़ी सी लटक गई थी लेकिन ये फिल्म अब फिर से आ रही है इस फिल्म को भूशन कुमार और रेमो डिसुजा भूशन कुमार इस फिल्म को प्रड्यूस करेंगे रेमो डिसुजा इस फिल्म को डारेक करेंगे इस फिल्म में हमें प्रभू देवा भी लीड रोल में देखेंगे और रागहव, जुलाल, रमेश और यह पूरी ABCD की पूरी फिल्म की टीम होगी और हम बोल सकते हैं कि यह ABCD 3 है लेकिन इस फिल्म का हम ABCD 3 नहीं बोल सकती क्योंकि इसकी स्टोरी बिल्कुल डिफरेंट है इस फिल्म में हमें लीड रोल में दिखेंगे वरुन धबन और काट्रीना कैफ यह फिल्म रिलीज होगी 2019 में आठ नवेंबर को 2019 में रिलीज होगी यह फिल्म को प्रेड्यूस करेंगे टी सीरीज वाले यानिकी पूशन कुमार यह एक डांस ड्राम रेमर डिसुजल की डांस फिल्म के बाद आई गया वरुन धबन की फिल्म बीवी नंबर वन रिमिक आफ्टर सक्सेसफुल जुडबा टू की सक्सेस के बाद वरुन धबन ने ठान लिया है कि वो सलमान खान और गोविंदा की हर फिल्म का रिमिक बनाएंगे मतलब सेम टू सेम कॉपी बनाने वाले हैं इस फिल्म को डारेक करेंगे उनके पिता यानि की डेविड धवन जुडबा टू बहुत बड़ी बॉक्स ओफिस पे हिट होई लेकिन इसे नेगेटिव रिव्यू मिले लोगों ने इस फिल्म के गाने और वरुन धुवन का डान्स तो पसंद किया लेकिन उनकी कॉमेडी इतनी पसंद नहीं आई फिल्म ने बॉक्स ओफिस पे अच्छा खासा पदर्शन किया क्योंकि फिल्म का बज़न मतलब बज़ट और फिल्म को जो बज़ज था लोगों के बीच में वो बहुत हाई हो चुका था फिल्म के गाने बहुत बड़े हिट थे और लोगों ने बहुत एकस्पेक्टेशन के साथ सिनिमा में गए और फिल्म को देखा अब बात करते हम इस फिल्म के रिव्यू की तो इस फिल्म के रिव्यू जादा तर निगेटिव थे वरुन धवन की पब्लिसिटी थोड़ी सी कम हुई थी लेकिन फिल्म की हिट होने के बाद वरुन धवन साथ में आसमान में पहुँच गए थे अब मैं बता दू कि वीवी नमर वन सल्मान खान और करिश्मा कपूर स्टार रफ फिल्म है जो की 1999 में रिलीज हुई थी और ये बहुत बड़ी हिट साबित हुई थी सल्मान खान के करियर की अब इस फिल्म का रीमेक बनने वाला यानि रीमेक मतलब होता है की किसी चीज़ को फिर से बनाना तो ये फिल्म फिर से बनेगी जिसमें हमें लीड रोल में दिखेंगे वरुन धबन और शायद से इस फिल्म है सुनाच्छी सिना एज लीड एक्टरस हमें मिल सकती है अब ये फिल्म फाइनलाइज नहीं हुई है लेकिन ये एक क paradox है अब जिसे डेविड हमा नहीं डारेक्ट करेंगे और वही इस फिल्म को प्रडियूस करेंगे इस फिल्म के बाद आती है फिल्म फाइव जी हाँ गाज़ आर्ट डारिक्टर अमंग कमार अमंग कमार को तो आप जानते हूंगे इनने हमें बनाई है मेरी कॉम और फिल्म सरब जीद और अभी एक संजेदद के साथ फिल्म बनाई थी वो बॉक्स ओफिस पे बहुत बुरी फ्लॉप थी इनकी दो फिल्म बात करें तो इनकी बेस्ट फिल्म है मेरी कॉम और सरब जीद ये एक अब ये वरुन्धवन के साथ एक फिल्म बनाना चाहते है ये एक फिजियो लॉजिकल थ्रिलर फिल्म है जिसका नाम रखा गया है फाइव ये फिल्म में वरुंध हमें लीड रोल में देखेंगे इस फिल्म को डारेक्ट करेंगे ओमंग कुमार और इस फिल्म को प्रेड्यूस करेंगे टी सीरीज के भूशन कुमार ये फिल्म एक ठ्रिलर फिल्म है जो की जनवरी 2020 में रिलीज हो सकती है और इस फिल्म के बाद सुधी है कि आलिया भट और वरुण धवन पहले ही कंफर्म हो चुके हैं बाकी की स्टार कास्ट के लिए ये प्री प्रोडक्शन पर काम चल रहा है ये फिल्म अभी फाइनलाइज नहीं हुए है लेकिन ये फिल्म 2020 तक रिलीज होने की बात हो रही है ये एक ड्रामेटिक फिल्म है जिसमें हमें वरुण धवन और आलिया बट और करन मनहुतरा डारेक करेंगे इस फिल्म को प्रेड्यूस करेंगे करन जोहर ये एक सुधी फिल्म है तो ये थी हमारी लिस्ट वरुण धवन की 2019 में और 2020 में कौन सी फिल्म है आने वाली है उसकी ये लिस्ट थी आप हमारा वीडियो को कैसा लगा आप हमें कमेंट सेशिन नों बता सकते हैं अब बात करते हैं हमारे फेस बूप पेच के बारे में आपको मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने अभी फेस बूप पर बहुत सारी मुवीज अपडेट की हैं अभी मैंने सुईध हागा को अपलोड कर दिया है ये फुल एचडी है आप इसको डारेक जाके डाउनलोड कर सकते हैं आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इस फिल्म को और इसके बाद मैंने अपलोड किया है फिल्म लवरात्री को ये आईश शर्मा की है जो कि सल्मान खान के बहन के पती है और ये फिल्म भी 2018 में आई थी ये भी मैंने फूल एचडी में रिलीस कर दी है तो आप इस फिल्म को जाके डाउनलोड कर सकते हैं इसके बाद मैंने फिल्म इस्तरी यानि की राजकुमार राव और श्रदाकबू स्टार ओफ फिल्म इस्तरी को भी मैंने फीजूपर पेच पर अपलोड कर दिया है इसके बाद मैंने ठाग ओफ इंदोस्तान आमिर खान और अमिताब बच्चन की स्टार फिल्म इसको भी मैंने अप्लोड कर दिया है इसके बाद आती है पहुत सारी फिल्म मैंने न्यूज वीडियो भी अप्लोड किये हैं और मैंने आपको पता है इसमें कलेक्शन्स की रिपोट दी है मैंने 2.0 की बॉक्स ऑफिस पे इसने वर्ल्ड वाइड 615 करोड करोस कर लिये थे खाली 14 दिन में उसकी अपडेट दिये है मैंने बाजार फिल्म डाल दी है सैफली खान की और मैंने भी आपको पता है मैंने 2.0 तो पहले ही डाल दी है अक्षे कुमार की फिल्म 2.0 और रजनी कान्थ की फिल्म रोबो 2 मैंने अपलोड कर दी है तो आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं इसके बाद मैंने भारत आने नेनु यानि की भारत अग्रेट लीडर महीश बाबो की फिल्म भी मैंने डाल दी है यह फिल्म बहुत ही अच्छी है इस फिल्म में वो CM का करदार निभाते हैं जो की एक तिलंग आना का है बहुत ही अच्छी फिल्म है वो अपने पिता की हत्या के बाद वो वहां के CM बनते हैं एक स्टेट के और फिल्म कैसे अपने स्टेट को समालते हैं उसके बारे में यह फिल्म है अच्छी फिल्म है आपको देखना चाहिए इसके बाद मैंने अपलोड कर दी है फिल्म Race 3 सल्मान कान स्टार Race 3 फिर मैंने मिर्जप और पूरी सीरीज डाल दी है आप इस फिल्म को जाके देख सकते हैं यह मिर्जप और एक सीरीज है जो की Prime Original पर अपलोड हुई थी अब इसके बहुत सारे एपिसोड हैं आप जाके इसको एक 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 एपिसोड करके देख सकते हैं इसके बाद मैंने अपलोड की थी कोविंदा की फिल्म Friday इसके बाद आईशमान खुराने की अनाधुन फिर अपलोड की थी मैंने बढ़ाई हो आईशमान खुराने की फिल्म बढ़ाई हो जो की इस फिल्म की बहुत बहुत बड़ी successful फिल्म है इस साल की इसके बाद मैंने अपलोड की थी अपनी 2.0 आपको मैंने बढ़ा चुका हूँ इसको मैंने बहुत बार इसको मैंने पिन भी कर दिया है कि आपको सबसे उपर देखे क्योंकि सबसे ज़्यादा डिमांड अभी 2.0 की चल रही है लोग 2.0 को देखना चाहते हैं इसके बाद मैंने भाया जी सुपर हिट को भी डाल दिया है तो आप जाके देख सकते हैं और अगर आपको और कोई फिल्म की रिक्वार्मेंट है आपको तो आपको करना क्या है आपको सर्च करना है एड दी रेट बीडी न्यूस इंडिया ये हमारे पेच का यूजर नेम है आपको ये सबसे उपर मिल जाएगा और इसके बाद भी आपको नहीं मिलता है तो आपको सर्च करना है हैस्टेक बीडी न्यूस इंडिया इतना बस करेंगे तो आ जाएगा या फिर आपको अभी भी नहीं मिलता है तो आप मुझे मैं आपको कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो आप जाके वहां से डारिक मुवी मुझे या सबसे पहले मेगा पेज लाइञ करिएगा उसके बाद मुझे मैसेज करिए कि आपको कौन सी फिल्म चाहिए या फिर आपको इन्हीं मैसे कोई फिल्म चाहिए तो आप स्क्रॉल डाँ़न करके नीचे जाके कोई भी मुवी डाउनलोड कर सकते हैं अभी भी आपको कोई फिल्म चाहिए है तो मुझे नीचे यूटूब पर की कमिट सेश्चन पर आप बता सकते हैं मैं जादा जादा बहुत सारे कमिट्स आइंगे उस मुवी के बारे में तो मैं मुवी को अपलोड कर दूँगा और वैसे भी आपको कोई requirement है तो आप डारेक मुझे message कर सकते हैं तो ये था हमारा वीडियो मैं आपको बोल रहा हूँ अगर आपको कोई भी फिल्म की requirement हो आप डारेक मुझे facebook पर message कीजिए मैं आपको वो फिल्म प्रोवाइड करा दूँगा Thank you guys for watching my video